घोड़ा और बिल्ली की कहानी एक घोड़ा जेंगल में घुज जाता है और वो पानी की तलास में इधर उधर भड़कता रहता है जब कहीं भी पानी नहीं मिलता तो वो एक जगा बैठ जाता है उधर से एक बिल्ली गुजर रही होती है अरे घोड़े भाई अपने पहली बार तुमको देखे लाए इदर तुम क्या कर लाई जंगल में भाई पानी की तलास में ही आया हूँ पानी सूग गया हमारे इलाके में यहां भी पानी नहीं मिल रहा आप बताओगे साला घंचकर लगता है मेरे को यह पागले पानी की चकर में यह शेर खान की लाके में आगे लाए लगता है शेर खान की खुराग बनेगा यह बिल्ली भाई क्या सोच रहे हो आप कोछ नहीं मामू चला आप तिरो को पानी दिलाता हूँ भाई गुड़ा एक बात बता पानी के चकर में तू शेर खान की लाके में आगे लाए तिरो को डलनी लगता हाँ तो आदस ही हो गई है ले भाई पानी पीले जितना मर्जी अपने घर परिवार वालो के लिए भी लेते ही जाना पे बुनना पे अराम से पी तसली से पी भाई अराम से पी जब तक हूँ क्या हुआ रुक्यों गया अरे भाई पी जब तक मैं हूँ शेर खान देरा कुछ भी नहीं बिगाड सकता पीले भाई पीले पीले थोड़ा अपनी घर वाली के लिए पीले ले शुक्रिया बिल्ली भाई बहुत बहुत शुक्रिया अब शुक्रिया कुरिया मत बूल मामू अइंसानी इंसान की काम आता है अपन तो फिर भी जानवली चे कोई नहीं चल चल ठीक है बड़ो अब उनको लगता है तेरो को जाना चाहिए अब लेकिन दोस्त तुम शेर खान से इतना डरते क्यों हो अरे घोड़े भाई अब उन से ज़्या तागत बर इस जंगल में है इच नहीं कोई अब उन बहुत खत्रनाग लोंडा है बिल्ली घोड़े से ये बात मजाक मजाक में कहती है लेकिन हकीकत में शेर खान पीछे से आ जाता है ये बात देख कर तूनों ही घबरा जाते हैं और अपने उपर बिल्ली को चड़ा कर घोड़ा बहुत ही तेजी से निकल जाता है बिल्ली को लेकर घोड़ा इतनी तेज भागता है कि शेर खान धूंड ही नहीं पाता बाल बाल बचे हुआ लेकिन तुम तो एयार घोड़े भाई कमाली कर दिये बड़ी ही तेज भागे और फिर शेर खान अपनी गुफा यानि लोमडी से जाकर कहता है अरे हो लोमडी ये शेर खान के इलाके में क्या हो रहा है क्या हुआ महराज अगर आज वो घोड़ा बीच में नहीं आता तो गाए मेरा शिकार बन गई थी अगर मुझे आदे घंटे में कोई अच्छा शिकार नहीं मिला तो मैं तुझे खा जाऊंगा अब मैं सोने जा रहा हूँ कोई बड़ी असा शिकार धूंड के मेरे पास लेकर आ जो हुकम शेर खान शेर खान ये बात कहकर गुवा में चला जाता है और लोमडी शिकार देखने के लिए जंगल में जाती है